नमस्कार, मैं क्षितिजा देशमुख, प्रदेश की खबरों में आप सभी का स्वागत है। तो डालते एक नजर आज के प्रदेश के खबरों पर। फिरोजाबाद पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर ऑटो से बिक्री के लिए ले जा रहे इक्कीस पेटी देसी शराब के साथ दो चोरों को भी गिरफ्तार किया है। पकड़ी गई शराब की कीमत लगभग नब्बे हजार आकी गई है। फिरोजाबाद थाना के टुंडला पुलिस के गिरफ्त में खड़े युवकों के नाम है दिलीप और विकास यादव, जिन्होंने दो दिन पूर्व टुंडला क्षेत्र के बसई रोड स्थित देसी शराब के ठेके से चौबीस पेटी चोर कर ली गई थी, जिसमें से आरोपियों ने तीन पेटियों को पच्चीस सौ रुपए में बेच दिया। बाकी बची शराब की इक्कीस पेटियों को शातिर चोर एक ऑटो में रखकर एटा रोड पर पचखोरा की ओर जा रहे थे। तभी टुंडला इंस्पेक्टर रामेंद्र शुक्ला के निर्देश में की जा रही चेकिंग को देख आरोपी ऑटो दूसरी ओर ले जाने लगे। तभी पुलिस ने शक के आधार पर ऑटो को घेर लिया और ऑटो में रखी इक्कीस शराब की पेटियों के साथ दिलीप और विकास यादव को पकड़कर थाने ले गई। पुलिस ने आज मामले का खुलासा करते हुए बताया कि दिलीप एक शातिर किस्म का अपराधी है, जिस पर करीबन दस मुकदमे दर्ज है और पकड़ी गई शराब की कीमत नब्बे हजार आकी गई है। फिलहाल पुलिस ने पकड़े गए दोनों आरोपियों को जेल भेज दिया।
आपकी जानकारी में डालना चाहूँगा कि थाना क्षेत्र टूंडला में बसई रोड पर एक ठेके से शराब चोरी हो गई थी, जिससे मुकदमा पंजीकृत था। चौबीस पेटी शराब चोरी होने के संदर्भ में मुकदमा पंजीकृत था। इससे संबंधित दो अभियुक्त आज गिरफ्तार किए गए हैं। उनकी निशानदेही से इक्कीस पेटी शराब बरामद हो गई है और उनको न्यायिक अभिरक्षा में भेजा जा रहा है।
बीसीएन न्यूज के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट। हमीरपुर जिले के राजकीय स्पोर्ट्स स्टेडियम में आज फुटबॉल खेलते खेलते एक बच्चा अचानक गिरकर बेहोश हो गया। स्टेडियम में मौजूद लोगों ने बच्चे को तुरंत हमीरपुर जिला अस्पताल ले गए। अस्पताल ने डॉक्टर ने बच्चे को मृत घोषित किया है। मामला जनपद हमीरपुर के राजकीय स्पोर्ट्स स्टेडियम का है, जहां पर ग्यारह वर्षीय मासूम रोज फुटबॉल की ट्रेनिंग लेने के लिए जाता था। आज भी आया और खेलने लगा। थोड़ी ही देर बाद अचानक वह बेसुध होकर गिर गया, जिसे स्टेडियम में मौजूद लोग आनन फानन में सदर अस्पताल लेकर गए, जहां डॉक्टर ने बच्चे को मृत घोषित कर दिया। बच्चे की मौत से परिजनों में कोहराम मच गया। पुलिस ने बच्चे के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। हमीरपुर जिला मुख्यालय के राजकीय स्पोर्ट्स स्टेडियम में कस्बे के रेमेडी मोहल्ले का ग्यारह वर्षीय नितिन रोज स्टेडियम में फुटबॉल के ट्रेनिंग लेने जाता था। रोज की तरह बच्चा स्टेडियम अन्य लोगों के साथ फुटबॉल खेल रहा था। खेलते खेलते वह अचानक बेहोश होकर मैदान में गिर पड़ा। साथ ही खिलाड़ियों ने उसे बेहोश अवस्था में अस्पताल पहुंचाया तो अस्पताल में बच्चे को मृत घोषित किया गया। घटना की सूचना पर अस्पताल पहुंचे परिजनों में शव को देखकर कोहराम मच गया। पुलिस ने शव का पंचनामा भर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की जांच शुरू कर दी।
एक्चुअल बच्चा ये प्रैक्टिस करने रेगुलर आता था, फुटबॉल का टेनिस था ये, और हमारे यहाँ रेगुलर प्रैक्टिस करता था ये बच्चा। बच्चों के साथ खेलते खेलते इसका मतलब वहाँ पे अचानक गिर गया ये, तो हम हम लोग गए, दौड़ के उठाया उसको और उठा के सीधा हॉस्पिटल लाए, लेकिन दुर्भाग्यवश यहाँ पे डॉक्टर्स लोगों ने उसको मृत घोषित कर दिया।
BCN news के लिए हमीरपुर सदर से अनिल कुमार की रिपोर्ट। मथुरा थाना गोवर्धन क्षेत्र के गांव पलसो स्थित कैनरा बैंक को चोरों ने बनाया अपना निशाना। घटना रात्रि के करीब दस बजे के आसपास की बताई जा रही है। वहीं चोरों द्वारा बैंक के बाहर लगे कैमरा एवं अलार्म चोरी करने में सफल हुए। हम आपको यह भी बता दें कि बीस दिसंबर दो हज़ार बीस को गोवर्धन के कस्बे में स्थित कैनरा बैंक को चोरों ने अपना निशाना बनाया, मगर सिक्योरिटी सिस्टम मजबूत होने के कारण चोर अपने मंसूबों में, लेकिन उस घटना का आज तक खुलासा भी नहीं हुआ। आखिर ये चोर कैनरा बैंक को ही क्यों बना रहे अपना निशाना? बताया जाता है कि यह दोनों बैंक एक ही मैनेजर के अंडर आती है। वहीं बैंक में चोरी की घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंची सी ओ गोवर्धन रविकांत पाराशर एवं एस ओ गोवर्धन प्रदीप कुमार, वही दोनों अधिकारियों ने घटनास्थल का निरीक्षण किया। वहीं बैंक के मैनेजर एवं बैंक के उच्च अधिकारी मीडिया से नजर चुराते हुए नजर आए हैं। वहीं घटनास्थल पर पहुंचे एस पी देहात श्रीचंद ने बारीकी से बैंक परिसर का निरीक्षण किया है। BCN news के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में भविष्य में बनने वाले राम मंदिर निर्माण प्रदेश के लिए जनपद हापुड़ में दानदाताओं से दान संकलित करने का एक अभियान हापुड़ जनपद से जनपद के दान संकलन प्रभारी सुधीर अग्रवाल के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ। आपको बता दें कि कार्यक्रम के दौरान हापुड़ की रामलीला कमेटी की ओर से इक्यावन हजार का चेक दान प्राप्ति कमेटी के प्रभारी सुधीर अग्रवाल को सौंपा गया। तो वहीं भव्य श्री राम मंदिर निर्माण के लिए आगे सभी को सहयोग देते रहने का आश्वासन भी दिया गया। साथ ही दान शक्तियां कार्यक्रम में पहुंचे अम्बा मेटल से वेद प्रकाश द्वारा इक्कीस हजार रूपए तथा नेमचंद अरुण कुमार जैन द्वारा ग्यारह हजार का चेक देकर अयोध्या के श्री राम मंदिर निर्माण में सहयोग देने का कार्य किया गया। इस अवसर पर हमारे संवाददाता से बात करते हुए दान कार्यक्रम प्रभारी सुधीर अग्रवाल ने कहा कि अयोध्या के भविष्य का मंदिर निर्माण के लिए घर घर से दान संकलन का कार्यक्रम आज प्रारंभ किया गया और वहीं हिंदू धर्म के प्रत्येक परिवार से अपील करते हैं कि अधिक से अधिक दान देकर भव्य राम मंदिर निर्माण में अपना सहयोग प्रदान करें।
चेक हमें दिया गया है। राम जन्मभूमि मंदिर पे जो मंदिर का निर्माण प्रारंभ हुआ है, उसके लिए हापुड़ रामलीला समिति ने अपना योगदान उस मंदिर के लिए दिया है। इक्यावन हजार रुपये का चेक उन्होंने आज हमें दिया है और चार सौ बानवे वर्षों की लड़ाई के बाद ये मंदिर निर्माण प्रारंभ होने जा रहा है। यह हिंदू समाज के लिए गौरव का विषय है।
अयोध्या में राम मंदिर निर्माण हेतु श्री रामलीला समिति रजिस्टर्ड हापुड़ द्वारा यथाशक्ति सहयोग हेतु इक्यावन हजार रुपये का चेक दिया गया है।
B C N news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष तेजपाल प्रमुख द्वारा संगठन का विस्तार करते हुए जनपद हापुड़ के विधानसभा क्षेत्र से जा मंजीत चौधरी के विधानसभा अध्यक्ष घोषित किए गए, तो वहीं धलोना विधानसभा क्षेत्र से श्रवण कुमार शर्मा को विधानसभा की जिम्मेदारी सौंपी गई है। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष तेजपाल प्रमुख ने कहा कि समाजवादी पार्टी के साथ आज विभिन्न वर्ग के लोग जुड़ रहे हैं तथा समाजवादी पार्टी आगामी दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में इसे बढ़ते कुनबे के सहयोग से जनपद की तीनों विधानसभा सीट को जीतकर जहां एक इतिहास रचेगी, तो वहीं प्रदेश की कमान समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के हाथों में सौंपने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगी। B C N news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट। जमालपुर थाना इलाके में मिली सत्रह वर्षीय किशोरी के शव की शिनाख्त करने के साथ ही पुलिस ने हत्या का खुलासा किया। मनभट बिटिया अंजलि और पुष्पा के आदत से आजीज आकर उसके कहने पर गला दबाकर उसके मां बाप ने हत्या कर शव को खेत में फेंक दिया था। हत्या का खुलासा करते हुए पुलिस ने दोनों को जेल भेज दिया है। पेश है एक रिपोर्ट। जमालपुर थाना इलाके में राधेश्याम के खेत में पाँच जनवरी को एक किशोरी का शव मिला था, जिसकी सूचना गांव के चौकीदार शिवमंगल ने दी। पुलिस शव की शिनाख्त करने के लिए साथ ही तहकीकात में जुटी थी। इसी बीच मां बाप को गिरफ्तार किया गया तो सब कुछ सामने आ गया। किशोरी अपने माँ बाप का कहना नहीं मानती थी। उसका अवैध संबंध घर के पीछे ही रहने वाले युवक से था। वह शादी करने को राजी नहीं था। इस, इस पर प्रेमी की उपेक्षा और माँ बाप की फटकार से परेशान बिटिया ने गला दबाकर मौत मांगा तो दोनों ने उसका अरमान पूरा कर दिया।
साहब खटके के घरे पांच बेरा छह बेरा पकड़ाए गईनी।
हम्म।
सब गांव घर कहे कि बड़ा बेइज्जती होत बा, बात मन बना कर शादी बियाह के करत बाटी, कह हम न करब, हम वही से करब। उ लइका तैयार खट्टी के नहीं होत बा कि हम शादी करके भाग भाग के घरे में बार बार पकड़ा जात बाटी।
हम्म। अच्छा अच्छा।
ते से हमन के उनके ढाठी दे के मुआवे के भयल बात न। हम कह यह काम करब, बारह बजे एक बजे घूम के तोरे घरे अइबे, रख हो रखना त हमके मुआव।
अंजलि और पुष्पा दो जनवरी को रात करीब दस बजे घर आई तो जमाने का उल्हाना सुनने वाले दंपति ने बिटिया से अपने दर्द की चर्चा करते हुए सुधरने को कहा। इस पर उसने फिर गला दबाकर मौत देने को कहा। इस पर उसी के दुपट्टे से उसका गला दबाकर उसको मौत देने का अरमान भी पूरा कर दोनों पति पत्नी घर में ताला बंद कर निकल गए। चार तारीख को योजना के तहत शव को खेत में फेंक दिया। हत्या कर फेंके गए शव को कब्जे में लेकर जांच में जुटी पुलिस ने अतः हत्या का खुलासा कर मृतक के पिता और मां को जेल भेज दिया है।
दिनांक पाँच एक दो हज़ार इक्कीस को एक बच्ची की लाश राधेश्याम शर्मा जमालपुर के रहने वाले उनके खेत में मिली थी।
और चूँकि जो शरीर पर जो चोटों के निशान थे उससे उसकी हत्या किया जाना प्रतीत हो रहा था, तो गांव चौकीदार शिवमंगल की सूचना के आधार पर I P C की धारा तीन सौ दो दो सौ एक के तहत मुकदमा पंजीकृत किया गया और विवेचना एस ओ जमालपुर द्वारा की गई। विवेचना के दौरान उसकी युवती बच्ची की शिनाख्त हुई। शिनाख्त में वो अंजलि उर्फ पुष्पा पुत्री अमरनाथ बिहार निवासी जमालपुर के रूप में हुई और इस बच्ची की हत्या उसी के माता पिता द्वारा ही की गई थी।
B C N news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। हापुड़ जनपद के थाना बहादुरगढ़ क्षेत्र के गांव बिहुनी में सात जनवरी को साधारण वेशभूषा में कुछ लोग आए और सौरभ शर्मा से पूछताछ कर साथ ले गए। वही जानकारी के अनुसार सौरभ शर्मा को करीब पंद्रह दिन पहले ही ऐसे ही ले गए थे। फौजी सौरभ शर्मा की मां का कहना है कि उसकी नौकरी जमीन बेचकर लगवाई गई थी और किडनी खराब होने के चलते सोलह मई को नौकरी छोड़कर आ गया था और पिछले महीने यानी दिसंबर में भी ऐसे ही लोग आए थे। पता नहीं क्यों हमें परेशान किया जा रहा है। मेरा बेटा अपनी पत्नी पूजा सिंह के साथ अधिकतर मेरठ रहता है। गौरव शर्मा, सौरभ शर्मा और अक्षय शर्मा पुत्र ओमदत्त शर्मा तीन बेटे हैं और तीनों ही अब बेरोजगार है। सौरभ शर्मा दो हज़ार तेरह में फौज में ज्वाइन किया था। इसके बाद सौरभ की शादी जनपद मेरठ में रुड़की रोड हरिओम अपार्टमेंट में हुई। सौरभ की पत्नी मेरठ में रहती है। अभी सौरभ को कोई बच्चा नहीं है। जानकारी में आया है कि आपस में विवाद रहता है और उक्त दोनों की कोर्ट मैरिज हुई है। ग्रामीणों की माने तो सौरभ शर्मा बहुत ही सीधा साधा है। अब देखना है कि आखिर सौरभ शर्मा संदिग्ध परिस्थितियों में ले जाया गया है तो ये खुलासा बाद में ही पता चलेगा। लेकिन अभी चर्चाओं का बाजार गर्म है कि फौजी की कई संदिग्ध गतिविधियों के चलते मेरठ और लखनऊ की ए टी एस टीम ने उड़ाया है।
जैसे मुझे सूचना मिली, जो मुझे जानकारी मिली, तो मैं उस परिवार के घर गया। उनकी मम्मी से मेरी बात हुई। उन्होंने मुझे बताया कि कल सुबह कोई फ़ोन आया था और वो ये कह के गया था कल सुबह आठ बजे कि मम्मी मैं मेरठ जा रहा हूँ। उसके बाद उससे उनका कोई संपर्क नहीं हुआ, पता नहीं कहाँ है वो, कैसे है।
B C N news के लिए गढ़मुक्तेश्वर हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट। तो आज के प्रदेश के खबरों में वक्त चला है यही रुकने का। ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए B C N news. नमस्कार।